इसमें लगाने के लिए क्या है, वो आपने मल्च तो लगाने का वो विधि बता दी कि उसके ऊपर सरिये या तो लोहे के सरिये काम में लेते हैं, आजकल प्लास्टिक के भी वो स्टिक्स आती है, उनका उपयोग करते हुए हाफ हाफ सर्किल यानी आर्च जो बनाते हैं, एक आधा गोला आधा गोला बना करके और उसके ऊपर उसको उड़ा देते हैं, मतलब उसको जो कप जो प्लास्टिक होती है उसको उस पर लगा देते हैं और इसमें लगाने के बाद में उसको मिट्टी से नीचे दबा दिया जाता है ताकि उसकी फसल में उसमें ना तो कोई कीड़ों का प्रवेश उसमें हो सकता और सर्दी से उसको पूरी तरह से बचा जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। आधा गोला जी जी हम्म। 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 हम्म हम्म। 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 जी। जी। बचाया जा
और बीच में अगर ओलावृष्टि, कई बार ऐसा भी हुआ है कि ओलावृष्टि हुई है, हो सकता है प्लास्टिक को ओलावृष्टि से नुकसान हो जाए लेकिन फसल बच जाएगी।
जी। हम्म। जी।
ऐसा कई बार हाँ किसानों के खेतों पे देखा है कि ओलावृष्टि भी हो जाती है तो उससे भी इसमें बच, बचाता है।
बिल्कुल, हाँ। हाँ, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
तो यानी लो टनल जो अगर आप किसान ने ले लिया तो पाले से बचाएगा फसल को,
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
जो उसकी फसल अगेती आएगी और कीड़े और बीमारियों से उसको संरक्षण मिलेगा।
हम्म। हम्म।
खरपत खरपतवार से बचाने के लिए तो आपकी मल्च आपने काम में ले ली है जी।
खरपतवार से भी बचाया जा सकता है। मल्च काम में ले ली जी।
खरपतवार का मल्च जो है आपने काम ली वो उसमें आपका खरपतवार आपको बिल्कुल नहीं होगी।
जी। बिल्कुल।
और इसके अलावा जो क्योंकि आप जब अगेती ले रहे हैं फसल, आपका ये देखिए कि सामान्यतया जो बेल वाली फसलें हैं, ककड़ी है, टिंडा है, तरबूज है, ये अगर बिना मल्च के बिना लो टनल के आप में अगर उगाई जाती है तो मार्च से पहले तो किसी भी स्थिति में उत्तरी भारत में उपलब्ध नहीं हो पाती है।
हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर आपने लो टनल और मल्च का उपयोग किया है तो ये आपकी फरवरी में भी बाजार में ये सब्जियां आपको दिख जाती है और उसमें अच्छा पैसा काश्तकार को मिलता है और तो निश्चित रूप से उसको फायदा ही फायदा है।
हम्म। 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 फायदेमंद है जी।